हेलो एवरीवन, तो आज हम इस वीडियो के द्वारा गुजरात बोर्ड का हिंदी, जो कि क्लास ट्वेल्थ का है, इसके चैप्टर शब्दावली विश्वकोश थिसोरस परिचय और उपयोग, इसके बारे में डिटेल से हमने इससे पहले वाले दो वीडियो में पढ़ा था। आज हम इसके अभ्यास कार्य को, Question-Answer को इसके द्वारा करने वाले हैं। तो आइए इसे हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक दो वाक्यों में लिखिए। फर्स्ट क्वेश्चन है, शब्दकोश किसे कहते हैं, क्या होता है? तो शब्दकोश शब्दों की एक ऐसी बड़ी सूची या ग्रंथ होता है जिसमें शब्दों की मानक वर्तनी, उसकी व्युत्पत्ति, उच्चारण, अर्थ, व्याकरण, निर्देश, परिभाषा, प्रयोग और पदार्थ आदि का सन्निवेश होता है। सन्निवेश यानी सम्मिलित होते हैं ये ये चीज़ इसमें, ये ये चीज़ों को ध्यान में रखकर शब्दकोश का निर्माण किया जाता है। तो ये एक ऐसी पुस्तक होती या एक ऐसी बड़ी सूची होती किसकी, शब्दों की, या शब्दों की एक बहुत बड़ी ग्रंथ होती है जिसमें किन किन बातों का ध्यान रखा जाता है। तो वो शब्दों की मानक वर्तनी का कैसे उसका प्रोनाउंसिएशन होगा, उच्चारण कैसे होगा, उसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है, उसका मीनिंग क्या है, व्याकरण में इसका प्रयोग कैसे हम कर सकते हैं, क्या डिफाइन है, तो इन सभी चीज़ों का इसमें सन्निवेश होता है, शामिल किया जाता है, इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखा जाता है। सेकंड क्वेश्चन है, शब्दकोश में किस तरह की जानकारी होती है? तो शब्दकोश में शब्दों की वर्तनी शुद्ध होती है, शब्द का उच्चारण कैसे किया जाता है तथा उसकी व्युत्पत्ति कैसे हुई है, इस संबंध में पूर्ण जानकारी मिलती है। इसके अलावा व्याकरण की दृष्टि से शब्द के बारे में पूरी जानकारी मिल मिल जाती है। तो शब्दकोश में कौन सी जानकारी दी हुई रहती है, किस प्रकार की जानकारी दी हुई रहती है? तो इसमें शब्दों का उच्चारण, शुद्ध उच्चारण, उच्चारण तो कोई भी कर सकता है, चाहे वो सही गलत, लेकिन सही उच्चारण कैसे होता है, सही उच्चारण इसका किस प्रकार से होता है, ये हम इसमें देखते हैं। शब्दों के उच्चारण कैसे किए जाएंगे, ये कहाँ से लिए गए हैं, इसके बारे में पूरी नॉलेज, पूरी जानकारी इसमें दी गई रहती है। इसके अलावा हम देखेंगे कि ग्रामर की दृष्टि से अगर हम देखें, व्याकरण की दृष्टि से, तो शब्दों के बारे में पूर्ण रूप से जानकारी दी हुई रहती है।
थर्ड क्वेश्चन है, शब्दकोश का उपयोग क्यों किया जाता है? क्या रीज़न है, उपयोग क्यों किया जाता है? तो मनुष्य को अपनी भावना को व्यक्त करने के लिए सही अभिव्यक्ति की आवश्यकता होती है। सही अभिव्यक्ति के लिए सही शब्दों का चयन आवश्यक होता है। सही शब्द चयन के लिए शब्दों का संकलन तथा शब्दों के मानकीकरण की आवश्यकता होती है। ये सारी चीज़ें एक साथ शब्दकोश में मिलती है, इसीलिए शब्दकोश का उपयोग किया जाता है। तो क्या रीज़न है कि हम मनुष्यों को अपनी भावनाएँ, अपने फीलिंग्स को एक दूसरे से ज़ाहिर करने के लिए, एक दूसरे के सामने व्यक्त करने की आवश्यकता होती है और इस आवश्यकता को, इस अभिव्यक्ति को सही प्रकार से हम कैसे कर सकते हैं? शब्दों का सही प्रयोग करके। और शब्दों का सही प्रयोग कैसे पता चलेगा? सब कोई भी शब्दों का सही प्रयोग कैसे पता चलेगा हमें, उसके बारे में जब तक हमें जानकारी नहीं होगी, सही जानकारी नहीं होगी, तो सही शब्द का उपयोग करना, शब्दों के मानकीकरण की आवश्यकता होती है। जब तक शब्द शुद्ध उच्चारण जब तक हम नहीं करेंगे तब तक वो अर्थ का अनर्थ भी हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो हमें शब्दकोश में, डिक्शनरी में एक साथ मिल जाती है, इसीलिए शब्दकोश का उपयोग किया जाता है। सेकंड क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर चार पांच वाक्यों में लिखिए। फर्स्ट है, विश्वकोश किसे कहते हैं? तो विश्वकोश में किसी भी विषय का पूर्ण विवेचन होता है। इसमें संसार के सभी मुख्य विषयों का विस्तृत लेख, उनके ऐतिहासिक विवरण, प्रयोग तथा गुण दोष आदि का विशद विवेचन प्रस्तुत किया जाता है। साथ ही साथ ही नहीं, साथ ही उस विषय से जुड़े दृष्टांत, उदाहरण, पृष्ठभूमि तथा चित्र आदि भी प्रस्तुत किए जाते हैं। इस प्रकार विश्वकोश में किसी विषय वस्तु आदि की प्रकृति, निर्माण प्रक्रिया, प्रयोग विधि, शक्ति, स्वरूप आदि का विस्तार से वर्णन किया जाता है। विश्वकोश किसे कहते हैं? तो विश्वकोश में विषयों की व्याख्या दी रहती है, विषयों कोई भी सब्जेक्ट को लेकर पूरी जानकारी दी गई रहती है। इसीलिए इसमें मुख्य विषयों पर उसके ऊपर विस्तृत लेख यानी लेख लिखा जाता है डिटेल में, उनके ऐतिहासिक विवरण, उनका प्रयोग कैसे किया जाता है, उसके गुण दोष क्या है, इन सभी का उल्लेख या इसको बहुत ही ज़्यादा डिटेल में विवेचन प्रस्तुत किया जाता है, बहुत ही बड़ी मात्रा में, या हर एक डिटेल इसमें दी गई होती है। साथ ही जो भी सब्जेक्ट से रिलेटेड हम विश्वकोश का निर्माण कर रहे हैं, उस सब्जेक्ट से रिलेटेड उसके दृष्टांत हो, उदाहरण हो, कहाँ से वो पृष्ठभूमि क्या है उसकी, चित्र आदि चित्र के द्वारा प्रस्तुत किए जाते हैं, क्योंकि चित्र के माध्यम से हम जल्दी समझते हैं। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि विश्वकोश में किसी विषय वस्तु आदि की प्रकृति, निर्माण प्रक्रिया, प्रयोग, विधि, शक्ति, स्वरूप आदि का बहुत ही विस्तार पूर्वक वर्णन किया जाता है। सेकंड क्वेश्चन है, ज्ञान कोश किसे कहते हैं? कोश की एक विद्या ज्ञान कोश के नाम से विकसित हुई है। इसके भी कई प्रकार और पद्धतियाँ हैं। चरित कोश, कथा कोश, इतिहास कोश, ऐतिहासिक कोश, काल कोश, जीवन चरित कोश, पुराख्यान कोश तथा पौराणिक ख्यात को पुरुष कोश आदि ज्ञान कोश की अनेक विधाएँ हैं। तो कोश की एक ऐसी विद्या ज्ञान कोश के नाम से विकसित हुई है। इसके कई प्रकार होते हैं, इसके कई पद्धतियाँ होती है, इसके बहुत सारे नाम दिए गए हैं, जैसे चरित कोश है, कथा कोश है, इतिहास कोश है, ऐतिहासिक काल कोश है, जीवन चरित कोश है, पुराख्यान कोश है, पौराणिक ख्यात पुरुष कोश है। ये सारे अनेक विधाएँ दी रहती हैं। मतलब चरित कोश से संबंधित अलग डिक्शनरी होगी, कथा कोश से संबंधित अलग डिक्शनरी होगी, इतिहास कोश से संबंधित अलग डिक्शनरी होगी। तो ये हर प्रकार से इसको विकसित किया गया है और अभी भी इसमें विकास किया जा रहा है। नेक्स्ट है, विश्वकोश का उपयोग बताइए, क्यों इसका उपयोग किया जाता है? विश्वकोश में किसी विषय वस्तु आदि की प्रकृति, निर्माण प्रक्रिया, प्रयोग विधि, शक्ति स्वरूप आदि का विस्तृत वर्णन किया जाता है। इसमें किसी भी विषय का पूर्ण विवेचन किया जाता है। संसार के हर मुख्य विषय पर विश्वकोश में विस्तृत लेख होता है। उसके ऐतिहासिक विवरण तथा गुण दोष, प्रयोग आदि का विशद विवेचन भी होता है। साथ ही विषय से संबंध दृष्टांत, उदाहरण, चित्र आदि भी होते हैं। इनसे लोगों को परिपूर्ण जानकारी मिल जाती है। इसके अलावा विश्वकोश की जानकारी प्रामाणिक होती है। तो विश्वकोश जिसमें हमने पढ़ा कि इसमें अलग अलग सब्जेक्ट से रिलेटेड कितनी तरह की जानकारियाँ दी गई होती हैं।
तो कौन कौन सी जानकारी हो सकती है, जैसे इसकी प्रकृति क्या है, इसकी निर्माण प्रक्रिया किस प्रकार से हुई है, निर्माण प्रयोग कैसे करते हैं, इसकी विधि क्या है, शक्ति क्या है, इसका जो स्वरूप है वो कैसा है। तो हर चीज़ के बारे में बहुत ही डिटेल से दिया हुआ रहता है, वर्णन किया हुआ रहता है। तो कोई भी सब्जेक्ट से रिलेटेड हो, जैसे हिंदी विश्वकोश हो तो हिंदी सब्जेक्ट के बारे में पूरा नॉलेज उसमें आपको मिलेगा ये। और इसमें सिर्फ हिंदी में ही नहीं, हर एक सब्जेक्ट पे विश्वकोश का निर्माण किया गया है। अधिकतर सब्जेक्ट के बारे में विश्वकोश का निर्माण किया गया है, जिसमें हम देखते हैं कि ऐतिहासिक विवरण दिया रहता है, क्या गुण दोष है, किस प्रकार से प्रयोग करते हैं, इन सभी का उल्लेख बहुत ही विशद रूप में किया जाता है, मतलब डिटेल से व्याख्या के रूप में बताया गया होता है। साथ ही जो भी सब्जेक्ट है उससे संबंधित दृष्टांत क्या है, उदाहरण क्या है, ये सभी आपको चित्रों के माध्यम से भी समझाए जाते हैं। और इनसे यानी विश्वकोश से हम सभी को पूर्ण जानकारी मिलती है, उस सब्जेक्ट के बारे में पूरी जानकारी मिलती है। इसके अलावा विश्वकोश की जानकारी प्रामाणिक होती है, ऐसे ही कोई भी विश्वकोश नहीं प्रकाशित कर सकता है, छाप सकता है। तो ये ये एक प्रामाणिक पुस्तक होती है। तो इन इन क्षेत्रों में इस तरीके से इसका उपयोग किया जाता है। तो इस प्रकार से ये चैप्टर आपका समाप्त होता है। उम्मीद है आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना ना भूलें। Thank you.